Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। भले ही अभी shiba inu नहीं बढ़ रहा है या फिर बिटकॉइन अभी उस लेवल पर नहीं पहुंच पाया है, लेकिन क्रिप्टो एनालिस्ट की तरफ से काफ़ी प्राइस प्रेडिक्शन आ रहे हैं जिसमें कहा जा रहा है कि shiba inu आने वाले समय में थर्टी एक्स तक का प्रॉफिट दे सकता है और तीन हज़ार परसेंट तक की रैली shiba inu में भविष्य में देखने को मिल सकती है। और देर सवेरे shiba inu जरूर कमबैक करेगा, लेकिन ये कभी भी जीरो की तरफ नहीं जाएगा, यानी कि मार्केट कभी भी गिरेगा नहीं, हमेशा ही बढ़ेगा। अगर हम एक बड़े क्रिप्टो एनालिस्ट डेवी की बात माने तो यहाँ पर इन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा है कि shiba inu में वो कैपेसिटी है, कैपेबल है shiba inu जो एक बड़ी रैली यहाँ पर दे सकता है, जो कि थ्री थाउजेंड परसेंट के है, जो बुल सीजन में आ सकती है। इसके पीछे जो थ्योरी दे रहे हैं उसके ऊपर आज हम बात करेंगे कि आखिर ये डेवी शितोशी क्या कहना चाह रहे हैं और इसके पीछे क्या तर्क दे रहे हैं। लगभग इन्होंने पाँच से छः बड़े तर्क दिए जो कि मुझे भी यार काफ़ी अच्छे लगे कि हाँ यार ये रीज़न तो बड़े स्ट्रॉन्ग है जो shiba inu को गिरने नहीं दे रहे हैं। तो आप भी अगर जानना चाहते हैं वो रीज़न तो एंड तक वीडियो वॉच करना और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और shiba inu के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट्स में ज़रूर लिखना। यहाँ पर अगर आप देखें तो why Shiba Inu may not go to zero, zero की तरफ क्यों नहीं जा सकता shiba inu, इसके पीछे जो पहला रीज़न यहाँ पर बताया गया है वो है कि btc जब गिर रहा था, btc जब दो हज़ार बाईस अक्टूबर के लेवल पर सोलह हज़ार के लेवल पर आ गया था अक्टूबर दो हज़ार बाईस में, उस बीच अगर shiba inu का ग्राफ देखें तो कोई ख़ास गिरावट इसमें देखने को नहीं मिली थी। अगर मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ तो अक्टूबर दो हज़ार बाईस का ग्राफ मैं बता रहा हूँ, इस बीच भी shiba inu की प्राइस चार जीरो के साथ टेन के आसपास थी और चार जीरो के साथ टेन के आसपास डेढ़ साल तक यही लेवल चलता रहा। उस बीच बिटकॉइन का अगर हम देखें हाईएस्ट लेवल ये था साठ हज़ार डॉलर, वो जाकर सोलह हज़ार डॉलर पर पहुंच गया था। उसके बावजूद shiba inu में गिरावट नहीं हुई थी। ये बात बताती है कि कितना मजबूती से shiba inu अपने मुकाम पर खड़ा हुआ था। सबसे बड़ा रीज़न यही है जो इसको रोके हुए है कि मजबूत सपोर्ट और मजबूत स्ट्रॉन्ग लेवल यहाँ पर बना हुआ है। आज भी अगर हम देखें तो मार्केट पूरे एक महीने या डेढ़ महीने से नीचे जाने का प्रयास हो रहा है shiba inu का, लेकिन हर बार इस लेवल पर इस लेवल पर मार्केट कमबैक करता है और ऊपर की रेंज बना लेता है। यानी कि एक मजबूत स्ट्रॉन्ग हमेशा से ही shiba inu के साथ सपोर्ट के साथ जुड़ा हुआ है। यहाँ पर जो सेकंड रीज़न बताया गया है वो रीज़न है कि shiba inu को अब पूरे चार साल हो गए हैं। अगर आज की कंडीशन में देखें तो shiba inu की जो स्टार्टिंग लेवल था वो दो हज़ार बीस का था, ठीक है, दो हज़ार बीस में ये लॉन्च हुआ था अगस्त जुलाई के आसपास, जून के आसपास, और तभी से मार्केट में बना हुआ है। आज लगभग चार साल होने वाले हैं या फिर हो गए हैं, और ऐसी स्थिति में आज भी shiba inu लोगों के जहन में चढ़ा हुआ है। और ये वही टोकन है जो स्टार्टिंग से ही मतलब अपने लॉन्च के 2-3 महीने से ही लोगों के जहन में चढ़ा था और आज भी इस टोकन को उसी टाइप से देखा जा रहा है। मतलब टोकन आज भी लोगों के मन में, मस्तिष्क में बसा हुआ है। एक अच्छे टोकन की ये खासियत होती है कि मार्केट में वो अपना रिलेवेंट बनाए हुए है। तीसरा जो रीज़न इसमें बताया गया है एक्सपर्ट की तरफ से, वो बताया गया है कि 2022 में मंदी आई थी, उसके बावजूद भी 2022 या 23 में जो मंदी आई थी उसके बावजूद भी shiba inu बचा रहा। अगर हम यहाँ पर देखें तो कई ऐसे टोकन हैं क्रिप्टो मार्केट में जो 2022 और 23 की मंदी में कहाँ गायब हो गए पता भी नहीं चला है, जिनके बारे में आज कोई बात करने वाला भी नहीं है, मतलब गुम से हो गए। कई ऐसे टोकन हैं जिनके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाए थे कि देखो कैसे ये स्कैम टोकन बन गए हैं और आज की कंडीशन स्कैम कर गए हैं। लेकिन shiba inu उन 2 साल की मंदी में भी इसी लेवल पर बरकरार था। यहाँ पर भी इसने मजबूत स्ट्रॉन्ग बनाने का प्रयास करा था लेकिन गिरा नहीं। तो ये भी एक अच्छे टोकन की खास बात होती है जो भविष्य में बढ़ने के आसार बनाता है। और जो अगला पॉइंट है वो है टॉप 20 की मूल्यवान क्रिप्टो करेंसी। आज की कंडीशन में देखें तो shiba inu का कुछ 11वां नंबर है और ये अभी भी 2021 या 20 से ही मान ले तो टॉप 20 की क्रिप्टो करेंसी बनी हुई है। और आप सोच सकते हैं कि सबसे बड़ी टॉप की 20 क्रिप्टो करेंसी में अपना स्थान रखना और इतने लंबे समय तक बनाए रखना कहीं ना कहीं एक अच्छे टोकन की खासियत होती है। नहीं तो बहुत सारे टोकन आते हैं, टॉप पर बनते हैं और कहाँ गायब हो जाते हैं नहीं मालूम पड़ता। लेकिन अगर इन सभी टोकन की लिस्ट में देखें तो आज भी shiba inu बना हुआ है। और ख-, सबसे ख़ास बात यह है कि टॉप की 20 जितने भी कॉइन हैं इनमें ऐसे कॉइन हैं जो इतनी ग्रोथ नहीं देते बुल रन में या अचानक से पंप में, लेकिन shiba inu अचानक से पंप भी कर जाता है। अगर यहाँ पर देखें टॉप 20 की तो अगर वाई टी डी में देखोगे तो लगभग shiba inu का 130% और 90 दिन में 150 का परसेंट का प्रॉफिट है, जिसमें अगर हम two coin top coin ton coin को और यहाँ पर बस टोन कॉइन इससे आगे है, ठीक है, बाकी सभी पीछे है। मतलब आप सोच सकते हैं कि टॉप 20 की कॉइन है और उसके बावजूद 150% का पंप है 90 दिन के अंदर अंदर। तो ये बताता है कि कितनी बड़ी कॉइन है यार। अगला जो टोकन है वो है मीम टोकन की कैटेगरी में अभी भी टॉप पर बनना। आज की कंडीशन में दोस्तों अगर आप मीम टोकन को देखोगे तो खासा कंपटीशन बढ़ गया है। ये 2020 की स्थिति नहीं है जहां पर कोई टोकन नहीं हुआ करते थे और टोकन अचानक से बढ़ जाया करते थे, लेकिन आज की कंडीशन में shiba inu को तगड़ा कंपटीशन मिल रहा है पेप से, डॉग डब्ल्यू आई हेड से, फ्लोकी से, बोंक से, बुक ऑफ मीम से या फिर नए मीम टोकन से। ठीक है, वैसा समय नहीं है, उसके बावजूद भी shiba inu अभी भी सेकंड नंबर पर बना हुआ है अपने कॉइन मार्केट कैप की, अपने मार्केट कैप की बदौलत और ट्रेडिंग वॉल्यूम की बदौलत। और आज भी लोग इसको छोड़े बगैर मीम टोकन में अगर किसी टोकन को रखते हैं तो shiba inu को अपने कैटेगरी में ज़रूर रखते हैं, अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर जगह देते हैं। एक अच्छे टोकन की यह खास बात होती है जो कि आपको भूलना नहीं चाहिए।
नेक्स्ट जो सबसे ख़ास बात है जिसके बारे में आपको शायद यहाँ पर जानना ज़रूरी है वो है shiba inu पिछले कुछ वर्षों में स्थायी तौर पर अपनी जो क्षमता है वो इसने यहाँ पर साबित करी है, पोटेंशियल है, कैपेसिटी है वो साबित करी है। और shiba inu डेवलपमेंट टीम भी काफ़ी काफ़ी तौर पर एक्टिव दिखती है। हर चीज़ पर उनका ट्वीट आ जाता है, हर चीज़ पर उनका अपडेट आ जाता है। डेवलपमेंट खास से उन्होंने किए हैं आने वाले वर्तमान में और आने वाले फ्यूचर में भी अपकमिंग प्रोजेक्ट की एक बड़ी उनके पास लिस्ट है। तो कहीं ना कहीं ये साझेदारी और कहीं ना कहीं ये अपडेट और ये डेवलपमेंट shiba inu को आने वाले समय में लाभ ही देंगे। और ये कहीं ना कहीं तकनीकी तौर पर देखें तो ये एरिया पॉजिटिव इम्पैक्ट डालने की क्षमता रखता है shiba inu के ऊपर। और इसीलिए इतने सारे कारणों की वजह से, जो कि अभी और भी बहुत सारे रीज़न हैं जिससे shiba inu को लोग पसंद करते हैं और shiba inu में एक बड़ी रैली के आसार यहाँ पर बन रहे हैं। ठीक है, इतने चीज़ें शायद किसी कॉइन में आपको मीम टोकन में तो नहीं देखने को मिलेगी, अगर एक आध कोई अपवाद को छोड़ दे तो। उसके बावजूद भी यार अगर हम कहते हैं कि shiba inu नहीं बढ़ेगा तो फिर ये झूठी बात है, क्योंकि shiba inu में वो पोटेंशियल है जो कि केवल एक बिटकॉइन का धक्का, बिटकॉइन का पुश लगने की देरी है। अगर बिटकॉइन का यहाँ पर पुश लगता है तो ऑब्वियसली बुल रन के सीज़न में अल्ट कॉइन के साथ साथ सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिट देगा वो यही क्रिप्टो करेंसी भविष्य में हो सकती है और बड़े प्रॉफिट के साथ ये आगे की तरफ जा सकती है। तो आपको इसको ऐसे अवॉइड नहीं करना चाहिए, एक अच्छी टोकन है जिसके बारे में आपको बात करनी चाहिए। अगर मैं यहाँ पर बताऊँ तो 2000 shiba inu जो shiba inu तीस एक्स कैसे कर सकती है, क्योंकि वर्तमान में अगर आप देखें इस क्रिप्टो एक्सपर्ट की तरफ से तो बाईस की रेंज पे है और एक हज़ार से लेके तीस हज़ार, सॉरी, एक हज़ार से लेके तीन हज़ार परसेंट तक की एक बड़ी रैली की एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं, जिससे shiba inu की प्राइस लगभग तीन जीरो के साथ सिक्सटी सेवन के लेवल पर जा सकती है नेक्स्ट ईयर में, जो कि एक बड़ी ग्रोथ यहाँ पर रहेगी। ठीक है, और ये ग्रोथ कहीं ना कहीं shiba inu को एक बड़े लेवल पर ले जाएगी और लोगों को काफ़ी प्रॉफिट बना के दे सकती है। इसके अलावा यहाँ पर यह भी बताया गया है कि अन्य मीम सिक्कों में कई ऐसे टोकन हैं जो तीस परसेंट, तीस एक्स, थर्टी एक्स तक बढ़ सकते हैं, थर्टी एक्स तक गेन हो सकते हैं, जिसमें यहाँ पर डोज कॉइन का भी नाम लिया गया है, यहाँ पर पेप का भी नाम लिया गया है और dog W I hat W I F उसका भी नाम लिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर और भी कई टोकन हैं जो थर्टी एक्स पोटेंशियल रखते हैं अपने कैटेगरी में। तो shiba inu के अलावा इन टोकन को भी आपको छोड़ना नहीं चाहिए, अवॉइड नहीं करना चाहिए। तो I hope ये वीडियो एंजॉय किया होगा। shiba inu को लेकर जो पोटेंशियल आपको इस वीडियो में मिला होगा, आप भी समझेंगे कि हाँ यार shiba inu कितनी मूल्यवान क्रिप्टो करेंसी है जो भविष्य में कितना बड़ा प्रॉफिट हमें दे सकती है। बाकी आपकी मर्जी, आप क्या सोचते हैं कमेंट्स में ज़रूर अपना राय लिखिएगा। और मिलते हैं नई वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब लेकर सदस्यता ज्वाइन कर लेना। नमस्कार।